कंगारुओं को कैसे धूल चटाते हैं, भारतीय युवा टीम ने बता दिया है। टॉस जीतकर खराब शुरुआत के बाद में कैसे वापसी करते हैं, ये भी बता दिया है। तो भारतीय टीम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करते हुए शुरुआत काफ़ी खराब रही थी, जहां ओपनर बिल्कुल जल्दी आउट हो गए थे और 20 ओवर में बस साठ रन बनाने वाली टीम इंडिया ने बाद में कंगारुओं को ऐसा धोया जो काफ़ी देखने लायक था। तो बताएंगे सारी बैटिंग का पूरा हाईलाइट। भारत के कप्तान yash dull और उप कप्तान shaik rasheed की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, इन दोनों के शतक। आपको बता दें कि जब खेल शुरुआत हुआ तो भारतीय टीम पूरी तरह से लटका गई थी, लेकिन जब से yash dull बल्लेबाजी करने आए तो इनके बाद एक के बाद एक चौके लगाए। इन्होंने काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की और अपना जल्दी से अर्धशतक लगा लिया, लेकिन ये नहीं रुक-, यही नहीं रुके और इनके साथ बल्लेबाजी कर रहे इनके उपकप्तान shaik rasheed ने भी काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की और उन्होंने भी अपना अर्धशतक लगाया। लेकिन ये दोनों ने अर्धशतक लगाने के बाद बल्लेबाजी को काफ़ी तेज कर दी और बाद में हिटिंग और छक्के भी लगाने शुरू कर दिए। shaik rasheed ने जहां काफ़ी शानदार स्टेट में एक शानदार छक्का लगाया तो शतक के करीब पहुंच गए, तो वहीं yash dull ने काफ़ी शानदार तरीके से अपना शतक लगा लिया और एक विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में धूल चटाने के लिए टीम इंडिया ने अब 260 से भी पार अपना स्कोर कर लिया है। yash dull कप्तान और shaik rasheed उपकप्तान के शतक के बदौलत टीम इंडिया अब काफ़ी मजबूत स्थिति में दिखाई दे रही है। अगर टीम इंडिया काफ़ी शानदार बॉलिंग करती है तो सीधे फाइनल में प्रवेश करेगी। इनके शतक को लेकर ये दोनों अब ट्रेंड पर बने हुए हैं। दोस्तों, इनकी बल्लेबाजी पर क्या कहना चाहेंगे और टीम इंडिया फाइनल पहुंचेगी या नहीं पहुंचेगी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें ताकि ऐसी अपडेट आपको मिलती रहे।